लीगल dictation पैंतालीस शब्द प्रति मिनट dictation स्टार्ट। इस मामले के तथ्य इस प्रकार हैं कि प्रतिर्ति डैश पति द्वारा अपनी पत्नी के उग्र और झगड़ालू स्वभाव के कारण क्रूरता के आधार पर विवाह के विघटन की इप्सा करते हुए अर्जी फ़ाइल की गई थी। दूसरी ओर कॉमा पत्नी ने दाम्पत्य अधिकारों के प्रत्यास्थापन के लिए अर्जी दी थी विराम। विद्वान अधीनस्थ न्यायाधीश कॉमा जयपुर ने तारीख इकतीस दो दो हज़ार पंद्रह के निर्णय द्वारा पति द्वारा फ़ाइल की गई अर्जी को खारिज कर दिया और पत्नी द्वारा फ़ाइल की गई अर्जी मंजूर की गई विराम। पति ने उक्त निर्णय से व्यथित होकर अपर जिला और सेशन न्यायाधीश कॉमा जोधपुर अर्थात प्रथम अपील न्यायालय के समक्ष अपीलें फ़ाइल की विराम। प्रथम अपील न्यायालय ने मामले पर विचार करने के पश्चात पति द्वारा फ़ाइल की गई अपीलें खारिज कर दी विराम। इसलिए पति ने सिविल प्रक्रिया संहिता की धारा सौ के अधीन राजस्थान उच्च न्यायालय के समक्ष द्वितीय अपील फ़ाइल की विराम। उच्च न्यायालय ने आक्षेपित निर्णय द्वारा अपीलें मंजूर की और दाम्पत्य अधिकारों के प्रत्यास्थापन के लिए आदेश को अपास्त कर दिया और इस मामले में पक्षकारों के बीच विवाह को विघटित कर दिया विराम। पत्नी डैश अपीलार्थी द्वारा उच्च न्यायालय के निर्णय से व्यथित होकर उच्चतम न्यायालय में अपील फ़ाइल की गई विराम पैरा चेंज। अभिनिर्धारित कागजातों का परिशीलन करने पर यह प्रकट होता है कि पति द्वारा विवाह के विघटन के लिए संस्तुत की गई अर्जी इस अभिकथन के आधार पर थी कि पत्नी का व्यवहार उग्र है क्योंकि पड़ोसियों कॉमा मित्रों और आगंतुकों के साथ उसका व्यवहार झगड़ालू है विराम। यह भी अभिकथन किया गया था कि वह पति के नियोजन के स्थान पर भी गई थी और उसे विद्यार्थियों और अन्य सहकर्मियों की मौजूदगी में नीचा दिखाया था विराम। उक्त अभिकथनों की बाबत विचारण न्यायालय अभियुक्त साक्षी एक अभियुक्त साक्षी चार के माध्यम से प्रस्तुत किए गए साक्ष्य पर विचार करने के पश्चात इस निष्कर्ष पर पहुँचा था कि उक्त साक्ष्य अभिकथनों को कॉमा जो अर्जी में किए गए हैं कॉमा साबित करने के लिए पर्याप्त नहीं है विराम। विचारण न्यायालय द्वारा पारित किए गए निर्णय के परिशीलन मात्र से यह उपदर्शित होता है कि अभिलेख पर उपलब्ध साक्ष्य को विस्तारपूर्वक निर्दिष्ट किया गया है और एक निष्कर्ष पर पहुँचा गया है विराम पैरा चेंज। प्रथम अपील न्यायालय ने भी उक्त साक्ष्य को निर्दिष्ट किया था कॉमा उसका पुनर्मूल्यांकन किया था और अपना निष्कर्ष निकाला था विराम। ऐसी परिस्थिति में कॉमा वर्तमान प्रकृति की कार्यवाही में जहाँ विचारण न्यायालय ने साक्ष्य को निर्दिष्ट किया था और प्रथम अपील न्यायालय ने साक्ष्य का पुनर्मूल्यांकन करने के लिए अंतिम न्यायालय होने के नाते उक्त कवायद की थी और मामले पर एक समवर्ती निष्कर्ष पर पहुँचा था कॉमा वहाँ विधि की यह स्थिति भली डैश भांति स्थिर है कि न तो उच्च न्यायालय कॉमा जिसे सिविल प्रक्रिया संहिता की धारा सौ के अधीन किसी द्वितीय अपील में उसे सीमित गुंजाइश उपलब्ध है कॉमा साक्ष्य का पुनर्मूल्यांकन करने का हकदार है और न ही वर्तमान अपीलों में इस न्यायालय को ऐसा करना चाहिए विराम स्टॉप धन्यवाद।